नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपने ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने विवेचना के लिए आई हुई है और देखिएगा यहाँ पे जो इंडेक्स की फिंगर है उसके नीचे का जो ये भाग है जिसको हम जुपिटर का माउंट कहते हैं, गुरु पर्वत जिसे कहा जाता है, ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं। ये देवगुरु बृहस्पति हैं, देवताओं के भी गुरु हैं। अब गुरु का एक सिंपल अर्थ होता है जो अंधेरे से लेकर के हमें प्रकाश की तरफ ले जाए, उसका मतलब होता है गुरु, जो हमारे जीवन में एक सही दिशा दिखाने का काम करे उसको गुरु कहते हैं। जो ज्ञान देने का काम करे उसको गुरु कहते हैं। और ये देवगुरु बृहस्पति चाहे कुंडली में हो, जन्म पत्री में हो या हस्तरेखा में हो, सबसे महत्वपूर्ण माने गए हैं, क्योंकि शास्त्र में इनको कई चीजों का कारक माना गया है जो मनुष्य जीवन में सबसे ज्यादा शुभ या जरूरी है, चाहे वो आपका ज्ञान हो। जब बृहस्पति इस तरह से कमजोर होता है तो व्यक्ति के पास कितना भी ज्ञान हो, कितनी अच्छी नॉलेज हो, लेकिन उसका फायदा नहीं मिल पाता है व्यक्ति को। चाहे विवाह हो, ऐसे लोगों का विवाह होना बहुत मुश्किल होता है, अगर हो भी गया तो बहुत देर से होता है और उसका पूरा सुख भोग नहीं पाते हैं। संतान का सुख मिलना बहुत कठिन हो जाता है। पैतृक संपत्ति कितनी भी हो लेकिन उसका फायदा ज़्यादा नहीं मिल पाता है। और धन, आपके पास बहुत अच्छी योग्यता है, आप अच्छी कंपनी में काम कर रहे हैं या अपना अच्छा बिजनेस है, लेकिन धन की कमी रहती है, अस्थायित्व नहीं आता है। और भी तमाम प्रकार के जो बहुत जरूरी सुख हैं जो मानव जीवन के लिए चाहिए ही चाहिए, वो बृहस्पति देता है। और आपकी हथेली में वर्तमान समय में बृहस्पति बहुत साधारण अवस्था में बैठे हुए हैं और इस अवस्था में ये आपके अंदर साधारणता देते हुए, सामान्य व्यक्तित्व देते हुए वर्तमान में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इनके जो नैसर्गिक गुण हैं उसके कारण फिर भी आपका हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, ठीक ठाक रहेगा। हाँ, यश पाने की प्राप्ति के लिए, अपने कार्यों में विस्तार पाने की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा। स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा।
बृहस्पति को ठीक करना बहुत जरूरी है अगर तमाम प्रकार का जो है आपने सुख पाना है। देखिएगा, जब बृहस्पति इस तरह से कमजोर होता है ना, तो एक तो व्यक्ति को समय पर सही दिशा दिखाने वाला नहीं मिलता है, गुरु नहीं मिलता है। दूसरा, कहीं ना कहीं जीवन में बड़ा संघर्ष ऐसे लोगों को करना पड़ता है और कई बार अपने आप को ये लोग अकेला महसूस करते हैं। दूसरी बात है, कुछ क्षेत्र हैं बृहस्पति के, जब बृहस्पति साधारण आता है तो इन क्षेत्रों में कमजोरी देता है, बहुत ज़्यादा जो है व्यक्ति कामयाबी नहीं पाता है। नौकरी कर भी रहा हो उस क्षेत्र में, लेकिन कामयाबी उस हिसाब का, उस स्तर का नहीं पाता है। शिक्षा का क्षेत्र है, किसी भी प्रकार का इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है, राजनीति का क्षेत्र है, अपना व्यापार है, इनमें बहुत जल्दी बहुत बड़ी कामयाबी नहीं मिल पाती है। सभी चीज़ें मध्यम अवस्था में रहती हैं। यहाँ पे आपका बृहस्पति बता रहा है। मानी कुल मिला के बात करें तो बृहस्पति ऐसा ग्रह है जिसका पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी है। अब यहाँ पे एक चीज देखें प्रैक्टिकल रूप में, आप देखेंगे आपका बृहस्पति का पर्वत कहीं ना कहीं झुक रहा है और शनि की तरफ। देखिएगा, गुरु पर्वत का जितना झुकाव शनि पर्वत की ओर होगा, उतना ज्यादा देर विवाह होने की संभावना बढ़ जाएगी। और ये लगातार नीचे की तरफ दौड़ रहा है तो कहीं ना कहीं विवाह का जो सुख है उसमें कमी कर रहा है, उसमें देरी करता हुआ दिखाई दे रहा है। साथ में देखिएगा बुध पर्वत पे जो विवाह की रेखा है, ये तो बहुत अच्छी है, सुंदर है, लेकिन बुध के पर्वत पे एक तिल स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। बृहस्पति शनि की तरफ झुक रहा है, साधारण अवस्था में है, और यहाँ पे बुध पर्वत पर जो है एक तिल का निशान आ गया है। ऐसे लोगों का पत्नी का सहयोग नहीं मिल पाता है या पत्नी का सुख नहीं मिल पाता है। धन कितना भी आ जाए, कितने भी ये लोग मेहनत करें, लेकिन धन अस्थायित्व रूप में नहीं आ पाता है, ठीक है ना। और दिमाग भी कभी-कभी सही ढंग से काम नहीं करता है और संतान का सुख भी ऐसे लोगों को ना के बराबर मिलता है अगर इसके समय पे उपाय न किया जाए। दोनों चीजें अभी जो है शादी के योग नहीं बना पा रहा है।
ठीक है ना। जो करियर का क्षेत्र है, जो धन का क्षेत्र है, उसमें भी अभी कुछ समय लगेगा कहीं ना कहीं जो है चीज़ों को ठीक होने पे। हाँ, जीवन काल के पचासवें वर्ष से, जीवन काल के पचासवें वर्ष से चीज़ें बेहतर होनी शुरू हो जाएगी। अब एक चीज़ और देखिएगा, बड़ा सरल तरीके से देखिएगा। यहाँ पे, यहाँ पे क्या है कि आपका बुध में जो है काला तिल है और बुध शरीर के पैकेजिंग सिस्टम का मालिक है और शरीर की जो पैकेजिंग है ना, वो शरीर से होती है, त्वचा से होती है। इसलिए अगर बुध में तिल है और साथ में आपका सूर्य जो है कहीं ना कहीं थोड़ा सा भी गड़बड़ है, तो ऐसे में क्या होती है, त्वचा समस्या बाहरी लेवल पर हो जाती है। बुध के अनबैलेंस होने से, दूषित होने से त्वचा की समस्या होती है, एलर्जी की समस्या होती है और कभी दोनों चीज़ों को ये दिखाता है, त्वचा की समस्या भी और एलर्जी की समस्या भी। कभी-कभी खुजली की समस्या व्यक्ति को परेशान करती है और सूर्य भी अगर इसके साथ मिल जाए तो दाग धब्बे इस प्रकार के, जैसे आपकी ये है चमड़ी पे बहुत ज़्यादा मात्रा में, ठीक है ना, जगह जगह दाग धब्बे दिखाई देते हैं और ये समस्या बढ़ती रहती है। क्या करना चाहिए, इसका उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके आपको दे दूंगा। एक तो सूर्य क्रिया इसके लिए बहुत बेहतरीन है। दूसरा, जिस प्रकार से आपके ग्रह नक्षत्र यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं उस हिसाब से देखा जाए तो दिव्य योग ध्यान क्रिया भी आपके लिए बहुत जरूरी है। ये दोनों क्रियाएं मैं ऑडियो के माध्यम से, ऑडियो के माध्यम से आपके व्हाट्सएप नंबर पे दूंगा। इसको विधिवत तरीके से करने की कोशिश करें, निश्चित तौर पे जीवन में सफलता मिलेगी। यहाँ पे ये दिखाई दे रही है। वैसे शादी के योग तो नहीं बन रहे हैं, लेकिन उपाय मैं जरूर दूंगा। अगर ईश्वर ने चाहा तो कहीं ना कहीं जो है आपकी मदद ईश्वर जरूर करेगा। एक बहुत अच्छी चीज आपकी हथेली में दिखाई दे रही है, लेकिन इसका फायदा जीवन काल के पचासवें वर्ष से जो है मिलना आरंभ हो जाएगा। यहाँ पे देखेंगे कि आपकी मणिबंध से एक रेखा निकल करके सूर्य की ओर बढ़ रही है। इस बीच में थोड़ा गैप है, पूरी तरह से अभी उभरी नहीं है। जीवन काल के पचासवें वर्ष तक ये रेखा पुष्ट और सुंदर हो जाएगी।
बहुत रेयर है ये रेखा, कम हथेली में मिलने वाली रेखा है, ना के बराबर है, लेकिन अत्यंत श्रेष्ठ है। जब ये पुष्ट और सुंदर होगी ना तो ये रेखा अपनी कमाल जरूर दिखाएगी। मात्र एक ये रेखा किसी व्यक्ति की हथेली में हो ना तो वो व्यक्ति अपने जीवन काल में इस रेखा के पुष्ट होने पे, इस रेखा के सुंदर होने पे सारे सुखों को पाने वाला होता है। हर सुख ऐसे व्यक्ति को प्राप्त होने वाले होते हैं। हर क्षेत्र से ऐसे व्यक्ति को लाभ मिलने वाला होता है। वो जो करेगा उसमें ही उसे सफलता मिल जाएगी। इस प्रकार की जो है ये रेखा होती है। इस बात की पुष्टि होती है। देखिएगा, मैं हर वीडियो में क्या करता हूँ, सूर्य के ऊपर ज़्यादा बात करता हूँ, इसलिए मैं फोकस करता हूँ। क्यों? ज़्यादातर पुराने ज्योतिर्विद जो थे सूर्य को ही अपना ध्येय मानते हैं, क्योंकि हथेली में, जन्म कुंडली में हर जगह सूर्य को बलाबल इसलिए प्राप्त है क्योंकि ये राजा है। और आपकी हथेली में या आपकी जन्म कुंडली में सूर्य बलवान हो तो बाकी चीज़ें कमज़ोर भी हो तो भी आपको प्राप्त हो जाएगी चीज़ें। मान लीजिएगा अगर किसी व्यक्ति की हथेली में ये जीवन की रेखा, ठीक है, कमज़ोर है, कम है, लेकिन सूर्य की रेखा इतनी बड़ी है जैसे आपकी है, ठीक है ना, तो ऐसे व्यक्ति के पास क्या हो जाता है, शंकराचार्य हो जाएंगे। बत्तीसवें वर्ष इस धराधाम से चला जाएगा, लेकिन क्या है, आज भी वो हमारे बीच जीवित है ना, शरीर उस उनका नहीं है लेकिन वो जीवित हैं, तो वो जीवित सूर्य रेखा ही करा सकती है। मतलब व्यक्ति अगर कम उम्र भी जिएगा ना तो सदैव वो लोगों के मन मस्तिष्क में रहेगा। तो इस प्रकार का फलित देने वाली ये सूर्य रेखा होती है। तो आपकी जो है जीवन रेखा भी बहुत अच्छी है, सूर्य रेखा भी बहुत अच्छी है, लेकिन जब ये पुष्ट और सुंदर हो जाएगी तो सारे सुखों का आप भोग करेंगे। अब यहाँ पे देखिएगा, एक रेखा इधर से ये बनती हुई दिखाई दे रही है, इधर से आ रही है लेकिन पीछे से बनेगी ये। ऐसा व्यक्ति डेफिनेटली विदेश यात्रा करता है और ये रेखाएं एक बार नहीं कई बार विदेश यात्रा कराती हैं। और जब ये पूरी तरह से जो है यहाँ से आ जाती है, व्यक्ति सेटलमेंट कर लेता है, सेटल हो जाता है। तो यहाँ पे ये चीज़ भी दिखाई देती हुई नज़र आ रही है। यहाँ पे एक चीज़ बहुत सुंदर और भी है, आप देखेंगे आपकी जो मस्तिष्क की रेखा है, अभी मैं थोड़ा सूर्य रेखा की बात करूं, सूर्य रेखा जिस तरह से यहाँ जा रही है, ये जब स्पष्ट हो जाएगी कहीं ना कहीं जीवन काल के पचासवें वर्ष तक आपके घर के योग बन जाएंगे।
और उपाय मैं दूँगा, हो सकता है शादी के योग भी बन जाए। धन और करियर के मामले में जीवन काल के जो है बावनवें वर्ष से स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी। जीवन के छप्पनवें वर्ष के बाद बहुत अच्छा समय आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है और ये चीज़ें बता रही है आपका अंगूठा। लेकिन व्यापार आपके जीवन में नहीं है, व्यापार में नुकसान है, आपके लिए व्यापार नहीं बना है। आप करेंगे तो नौकरी ही करेंगे। अगर व्यापार करना बहुत ज़रूरी हो तो पार्टनरशिप में व्यापार न करें, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। बहरहाल देखिएगा, जिस तरह से आपकी जो है मस्तिष्क की रेखा है, ये अपने आप में बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी। जो आपका बौद्धिक स्तर है वो कमाल का है, एक विवेकवान व्यक्तित्व है आपका, और अपने विवेक से हर समय कुछ ना कुछ सोचने वाले व्यक्ति हैं आप, मस्तिष्क से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं आप। नौकरी है या कोई और काम कर रहे हैं तो भी अपने विवेक का पूर्ण प्रयोग करेंगे, अपने मस्तिष्क का पूरा प्रयोग करेंगे और कहीं ना कहीं सफलता आपको मिलेगी। जिस क्षेत्र में आप कर रहे हैं वो बृहस्पति का क्षेत्र है। जब तक बृहस्पति सुंदर और पुष्ट नहीं होता है वो ग्रोथ नहीं मिल पाएगी जो मिलनी चाहिए, जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया है। उस ग्रोथ को पाना है, उस शीर्ष स्थान को पाना है, तो आपको उसके लिए बृहस्पति को पुष्ट और सुंदर करना है। इसका मैं उपाय दे दूँगा। और बृहस्पति ही ऐसा ग्रह है जो शुक्र के साथ मिलकर के, ध्यान रखिए, शुक्र के साथ मिलकर के स्त्री सुख दिलाता है, परिवार का सुख दिलाता है, बच्चों का सुख दिलाता है, आपका व्यक्तित्व का सुख दिलाता है, लग्जरी लाइफ दिलाता है। और बुध ऐसी चीज है जो वाणी की शक्ति को प्रेरित करता है, त्वचा का मालिक है, त्वचा को बहुत सुंदर रखता है। तो इन तीन चीजों का आपको विशेष जो है उपाय करने पड़ेंगे, ये मैं आपको दूँगा। बहरहाल देखिएगा, बृहस्पति पे इस तरह से लकीरें जा रही हैं। अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप की क्वालिटी आपके अंदर है, लेकिन उसका फायदा नहीं उठा पा रहे हैं। यहाँ पे नीचे की तरफ भी रेखाएँ जाती हुई दिखाई दे रही हैं। ये क्या बता रही है कि कहीं ना कहीं जो है अध्यात्म के प्रति भी आपकी रुचि है, अध्यात्म भी आपके अंदर है, धार्मिक भावनाएँ भी हैं। जब ये रेखा पूर्ण रूप से इस तरह मिल जाएगी तो ये बहुत बड़ा फल आपको देगी। अपने क्षेत्र में एक उच्च पद की प्राप्ति आपको होगी। इसके लिए बृहस्पति का उपाय जरूर करें।
यहाँ पे देखिए हृदय की लकीर जो है साफ सुथरी इस तरह से जा रही है और बृहस्पति को टच कर रही है, ठीक है ना। बृहस्पति पे पहुँच नहीं रही है, केवल टच कर रही है। सुबह उठते ही तीन चीजों पर बहुत ज्यादा ध्यान जाने वाला है। किन चीजों पे? उठते ही धन पे, उठते ही फिजिकल बॉडी की तरफ ध्यान जाएगा, उठते ही कामुकता की तरफ ध्यान जाएगा। इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। यहाँ पे हृदय रेखा को बराबर यहाँ तक काट रहा है। ऐसे में रिश्ते नहीं बन पाते हैं, चाहे वो जो है विवाह का रिश्ता हो, चाहे वो किसी भी प्रकार का रिश्ता हो, कोई रिश्ता ऐसे में नहीं बन पाता है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। उपाय मैं विधिवत तरीके से आपको दूँगा। जीवन रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पे आके इस रेखा से मिलन करती हुई दिखाई दे रही है। मानी आने वाले पचास के ऊपर का जो जीवन है कहीं ना कहीं जो है विदेश की तरफ आपको ले जा रहा है और बहुत अच्छा फल देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे एक रेखा यहाँ उजागर होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन यहाँ से एक रेखा इसको कट कर रहा है। थोड़ा वाद विवाद से दूर रहे, विशेषकर जो है जिसमें कानूनी पचड़ा हो, ठीक है ना, इस चीज का विशेष ध्यान रखें। पुलिस केस वगैरह इस तरह की चीजें भी यहाँ पे दिखाई दे रही है कहीं ना कहीं जो है। और विशेषतर भाइयों के बीच अगर कोई जमीनी विवाद चल रहा होगा तो उसमें फिलहाल चुप बैठ के रहें। इस तरह की चीजें आपको नुकसानदेह हो सकती है। शुक्र पे भी जो है काला तिल है। ऐसे में व्यक्ति को जो है धन के मामले में, सुख के मामले में, चाहे वो शारीरिक सुख हो, मानसिक सुख हो या दाम्पत्य जीवन का सुख हो, ये सुख नहीं देता है। व्यक्ति का जीवन संकटों और कठिनाइयों के बीच गुजरता है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी अभाव की स्थिति को ये जन्म देता है और कहीं ना कहीं समस्याओं को पैदा करता है। इस चीज़ को ये दिखाता है। इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया सबसे बड़ी चीज़ है, इसको जरूर करिएगा। यहाँ पे अगर देखें तो ये पहली रेखा आपकी मणिबंध की रेखा है, स्वास्थ्य की रेखा। ये आपके स्वास्थ्य के बारे में, आरोग्य के बारे में और तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। यहाँ पे दूसरी रेखा इसी से मिलकर निकल रही है। जीवन काल के ज़्यादातर हिस्से तक कहीं ना कहीं जो है समस्याओं को जन्म दे रही है, चाहे शारीरिक स्वास्थ्य है चाहे मानसिक स्वास्थ्य है। मानसिक स्वास्थ्य के रूप में देखा जाए तो संघर्ष और चिंता को जन्म दे रही है। शारीरिक स्वास्थ्य के रूप में देखा जाए तो बुध के साथ मिलकर त्वचा संबंधी विकार उत्पन्न करती हुई ये यहाँ पे दिखाई दे रही है, लेकिन कुछ समय बाद ही चीज़ें बहुत अच्छी आई। और विशेषकर जो आरोग्य है, जो तंदुरुस्ती है, ये जो चीज़ें चल रही है जीवन काल के छप्पनवें वर्ष तक समाप्त हो जाएंगे। उसके बाद शारीरिक स्वास्थ्य आपका बहुत बेहतरीन, मानसिक स्वास्थ्य बहुत बेहतरीन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और धन के मामले में, करियर के मामले में स्टेबिलिटी दिखाई दे रही है। और फिर तीसरी रेखा भी स्पष्ट रूप से उभरती हुई दिखाई दे रही है। ये है आपकी कहीं ना कहीं सुख की रेखा। आने वाले समय में स्वास्थ्य, धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख आपको मिलेगा। आपके जीवन में सुख है, बहुत अच्छा सुख है, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अंगूठे के नीचे का भाग शुक्र का पर्वत है। कला के लिए, सौंदर्य के लिए, सुंदरता के लिए, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी है। आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है, लेकिन यहाँ पे तिल होने की वजह से इसके जो सुंदर परिणाम है, अच्छे परिणाम है, उनको ये खत्म करता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उस रूप में जीवन में परिणाम देता हुआ नहीं दिख रहा है। तो इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें, बहुत सुंदर रहेगा। हाँ, आपका निम्न मंगल उच्च मंगल बहुत अच्छा है। जीवन में कितनी भी परेशानी आ जाए, कितनी भी समस्याएं आ जाएं, कभी हार नहीं मानेंगे, लगातार लगे रहेंगे, जूझते रहेंगे और जीवन में सफल होंगे। और देखिएगा, इसके साथ साथ जो अंदर की पावर है, जिसको हम पराक्रम कहते हैं, वो बड़ा सुंदर रहने वाला है, एनर्जेटिक स्वभाव रहने वाला है। दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा खड़े रहेंगे। दूसरों के साथ खड़े होने वाले व्यक्तियों में श्रेष्ठ व्यक्ति हैं, दूसरों की मदद करने वाले व्यक्ति हैं। हाँ, अपने कामों में लगे रहेंगे बड़ी मुस्तैदी से, चाहे परिणाम कुछ भी निकले। और यही चीज आपको दूसरों से सबसे अलग कर लेगी। बहुत सुंदर है, इसके बारे में हमने बता दिया है। शनि का देखें, अभी तो शनि में जो है एक कटकटाव की स्थिति स्पष्ट दिखाई दे रही है। शनि अभी बकरी स्थान में है। ऐसे में कभी-कभी बेवजह की चिंताएं या कुछ ऐसी वजहें पैदा हो जाती हैं जिसके कारण व्यक्ति का जो दिमाग है तनाव की स्थिति में आ जाता है और सुखों में कमी होती है। ऐसे में व्यक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है या जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियां नहीं होती हैं। ये इस प्रकार की चीज़ों में जो है व्यवधान उत्पन्न कर रहा है। सूर्य देखिएगा, हल्का दबा हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे उठा हुआ दिखाई दे रहा है, अनबैलेंस है।
मतलब आपके जो शारीरिक चक्र है वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण शारीरिक स्वास्थ्य, जीवन की खुशहाली, जीवन की ऊर्जा कहीं ना कहीं जो है इन चीज़ों में कमी को दिखा रही है। सूर्य क्रिया करने से जहां आपके कार्यों को विस्तार मिलेगा, यश की प्राप्ति होगी, वहीं अगर देखा जाए जो आपका शारीरिक स्वास्थ्य है, जीवन की खुशहाली है, ऊर्जा है, इनमें जो है वृद्धि होगी और ये आपके साथ रहेंगी। शारीरिक स्वास्थ्य बहुत बेहतर हो जाएगा, मानसिक संतुलन परफेक्ट हो जाएगा और जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा सूर्य क्रिया के माध्यम से। इसके बारे में हमने बता दिया है। चंद्रमा आपका अच्छे भाव में आ रहा है। निश्चित तौर पे अगर देखा जाए आने वाले समय में मन मजबूत रहेगा, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा रहेगा, शरीर का हार्मोनल सिस्टम धीरे धीरे बहुत सुंदर होता जाएगा, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से दूर रहेंगे और क्रिएटिव रहेंगे। ये आपकी हथेली का चंद्रमा कहता हुआ दिखाई दे रहा है। कुल मिला के बात करें तो आने वाले बावनवें वर्ष से चीज़ें बेहतर होती हुई दिख रही हैं। मकान का सुख मिलने वाला दिखाई दे रहा है। जीवन काल के छप्पनवें वर्ष से बहुत सुंदर समय यहाँ पे दिखाई दे रहा है। चीज़ों में स्टेबिलिटी आती हुई दिखाई दे रही है। मैरिज लाइफ अगर देखें तो उसका सुख अभी नहीं दिखाई दे रहा है। उपाय करने के बाद कोई पॉसिबिलिटी जरूर बनेगी, उसके बाद आप हथेली का विवेचन कराएं तो उस टाइम परफेक्ट चीज़ें उभर कर आ जाएंगे। विदेश यात्राओं का लाभ भी यहाँ पे साफ तरह से दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। और जीवन में जो समस्याएं चल रही हैं, विशेषकर स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं, उपाय मैं दूंगा उसको करने से निश्चित ही जीवन में कहीं ना कहीं राहत मिलने की संभावना यहाँ पे है। और जो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं इस मामले में, वो परेशानी दूर होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।